जय शिव शंभू भक्तों, आपका एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल अघोरी बाबा के अघोर शक्ति मंत्र हो टोटके के अंदर आपका स्वागत है। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर ले और साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दे ताकि हम अपनी जो भी आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन हम आपको जल्द से जल्द प्राप्त करा सकें भक्तों। चलिए भक्तों, आज हम आपको बताते हैं शक्तिशाली टोटका। चलिए भक्तों, आज हम जानते हैं शत्रु से कैसे मुक्ति प्राप्त करें। भक्तों, ये बहुत ही शक्तिशाली वह पावरफुल टोटका है। शनिवार के दिन यह टोटका करते ही आप अपने शत्रु से मुक्ति प्राप्त कर सकते हो। यह टोटका बहुत ही शक्तिशाली है और शक्तिशाली होने के साथ में बहुत ही पावरफुल है। शनिवार के दिन यह टोटका आपको करना है। शनिवार के दिन रात्रि के समय आपको टोटका करना है। आप अपने शत्रु से इससे मुक्ति प्राप्त कर सकते हो। यह टोटका बहुत ही सरल है और सरल होने के साथ भी बहुत ही सिद्ध होने वाला टोटका है। आप किसी भी व्यक्ति के ऊपर कर सकते हो। अगर आपको कोई शत्रु आपको परेशान करता है, किसी विनय वजह आपको परेशान कर रहा है, तो ये आप ये टोटका करके अपने शत्रु से मुक्ति प्राप्त कर सकते हो। चाहे वो लेडीज़ हो, चाहे वो पुरुष हो, आप किसी के ऊपर भी ये करके अपनी उससे आप मुक्ति प्राप्त कर सकते हो। तो चलिए भक्तों, आज हम जानते हैं इस टोटके के बारे में और इस टोटके की विधि के बारे में। आपको ये टोटका कैसे करना है और किस विधि के दौरान करना है और आप अपने शत्रु से कैसे मुक्ति प्राप्त कर सकते हो। तो चलिए भक्तों, इसी के साथ ही हम आपको बताते हैं यह टोटका आपको किसी प्रकार से करना है। सबसे पहले भक्तों, आपको एक सफ़ेद कागज़ लेना है। सफ़ेद कागज़ लेने के बाद में थोड़ा सा आपको सिंदूर लेना है और शनिवार की रात्रि के समय करना है। ये ध्यान रखें, महत्वपूर्ण सूचना, शनिवार को रात्रि के समय टोटका करना है। शनिवार के दिन थोड़ा सा आपको सफ़ेद कागज़ लेना है और थोड़ा सा सिंदूर लेना है। कागज़ ज़्यादा बड़ा भी नहीं लेना है, इतना लेना है जैसे कि आप अपना शत्रु का नाम लिख सके, इतना बड़ा आपको सफ़ेद कागज़ लेना है। सफ़ेद कागज़ पे सिंदूर से थोड़ा गीला करके उस पे नाम लिखना है। सिंदूर से सफ़ेद कागज़ पे नाम लिखना है और एक पानी की बोतल लेनी है आपको। पानी की बोतल पूरी भर ले, ध्यान रखें, पानी की बोतल पूरी भर ले और फिर उस कागज़ को फोल्ड करके फोल्ड करके बाद में जो नाम लिखने के बाद में आपको क्या करना है, उस पानी के गिलास के अंदर आपको वो सफ़ेद कागज़ है वो डाल देना है। सफ़ेद कागज़ है जो उसके अंदर डाल देना है और जब तक वो सफ़ेद कागज़ आपको बाहर नहीं निकालना है, वो जब तक गल गल जाए नहीं, वो पूरी तरीके से पानी के अंदर घुल जाए और पूरी तरीके से गल जाए, उसी के बाद आपको क्या करना है, अगले शनिवार, ये सात दिन तक आपको जिस शनिवार को करो और अगले शनिवार तक आपको वेट करना है, तब तक वो कागज़ आपका पूरी तरीके से गल जाएगा और पूरी तरीके से पिघल जाएगा कागज़।
अगले शनिवार के दिन क्या करना फिर आपको, इससे पहले आपको उस कागज़ को छूना भी नहीं है, यह ध्यान रखना है। उस पानी की बोतल को हाथ भी नहीं लगाना है, ये महत्वपूर्ण जानकारी है। शनिवार के दिन करने के बाद में अगला जो दूसरा शनिवार होगा उसी दिन फिर आपको दोबारा हाथ लगाना है। हाथ लगाने के बाद अपने दाएं हाथ में उसको लेना है। दाएं हाथ में लेने के बाद में अपने शत्रु शत्रु को मन में याद करना है और मन में उसका चेहरा याद करना है। मन में चेहरा याद करने के बाद में सात बार अपना शत्रु का नाम लिखना है, सॉरी सात बार अपने शत्रु का नाम जपना है। नाम जपने के बाद में आपको थूकना है, एक साइड में थूक देना है, थोड़ा सा थूकना है, तो ऐसे करके सात बार, सात बार शत्रु का नाम लिखने के बाद में, सॉरी जाप करने के बाद में थोड़ा सा थूक देना आपको। थूकने के बाद क्या करना है, जो मैंने पानी की गला वो आपको बोतल बताई है ना, उस पानी की बोतल को आपको किसी भी पानी के स्थान पे जहाँ नदी होती है या आसपास की अपने गली के बाहर अपने नाली होती है, गंदी होती है, कुछ भी किसी में भी डाल सकते हो। ऐसा नहीं कि साफ पानी में, शुद्ध पानी में आपको डालना है, गंदी नाली में भी डाल सकते हो उस पानी को, परंतु पानी को बाहर निकालना ये ध्यान रखना थोड़ा सा, ठीक है। पानी को बाहर निकालने के बाद में आपकी जो शत्रु से आपको मुक्ति प्राप्त हो जाएगी और आपका जो शत्रु है, आपका जो दुश्मन है, आपको जीवन में भी नहीं चाहकर भी आपको कभी परेशान नहीं करेगा और आपको कभी भी नहीं आपको सताएगा, कभी किसी विषय में आपसे फालतू बात भी नहीं करेगा और बिल्कुल से आपको किसी प्रकार गुस्सा नहीं होगा और आप जैसे बोलोगे वैसा आपका शत्रु आपके कहने पे चल जाएगा। आपको शत्रु से मुक्ति प्राप्त हो जाएगी और आपका हमेशा के लिए शत्रु से पीछा छूट जाएगा। ये टोटका बहुत ही शक्तिशाली भी है और शक्तिशाली होने के साथ में बहुत ही सरल टोटका है। इस टोटके को आप घर बैठे आराम से कर सकते हो। अगर आपसे किसी प्रकार से ये टोटका नहीं हो पा रहा है, किसी वजह से ये टोटका नहीं हो पा रहा है आपसे, या इसमें आपको कोई बाधा आ रही है इस टोटके को करने में, तो आप हमारे गुरुजी से संपर्क करके, हमारे जो गुरुजी है, अगर आपसे ये टोटका सिद्ध नहीं होगा तो हमारे गुरुजी आपको ये टोटका सिद्ध करके देंगे। हमारे गुरुजी के नंबर हमने बता रखे हैं वीडियो के माध्यम से, आप गुरुजी से संपर्क करके अपनी ज़्यादा से ज़्यादा समस्याओं का गुरुजी से समाधान करवा सकते हो। तो इसे।